hazaribagh के नगर भवन में सरकार की महत्वाकांक्षी योजना प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत जागरूकता सह प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया। इस अवसर पर रांची से आए मत्स्य विभाग के निदेशक ने जानकारी देते हुए कहा कि hazaribagh में मत्स्य पालन की असीम संभावनाएं हैं। विशेषकर इन दिनों hazaribagh मत्स्य पदाधिकारी के देखरेख में मछलियों के बीज का उत्पादन, केज में मछलियों का उत्पादन और जलाशयों में मछलियों का उत्पादन जितने बेहतर तरीके से किया जा रहा है, उसे देखकर और भी आशाएं hazaribagh को लेकर जगी है। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत मत्स्य पालकों के लिए कई तरह की योजनाएं हैं। सरकार इस पर काफी ध्यान दे रही है और कोशिश की जा रही है कि लोग मत्स्य पालन से जुड़े, साथ ही मछलियों का उत्पादन जोरदार तरीके से हो और स्थानीय के साथ साथ बाहरी क्षेत्रों में भी मछलियों की सप्लाई हो, ताकि बेहतर मूल्य मत्स्य पालकों को मिलता रहे। नगर भवन में आयोजित इस कार्यक्रम में hazaribagh के नागरिकों के साथ साथ वरीय पदाधिकारियों और मत्स्य पालकों की अच्छी खासी संख्या जुटी और लोग इसका भरपूर लाभ लिए। hazaribagh से प्रमोद खंडेलवाल की रिपोर्ट।
क्या कुछ कार्यक्रम है ये और इस प्रशिक्षण में क्या कुछ सिखाया जा रहा है?
ये actual fish farmers producer organisation के फॉर्मेशन के लिए ये सब कार्यक्रम किया जा रहा है, जिसमें भारत सरकार द्वारा एन सी डी सी को भी दायित्व सौंपा है कि आप वहां पर F F P O cooperative act के अंतर्गत बनाएं। तो उसके अंतर्गत सबसे पहले है कि इन लोगों को जागरूक करना और इन लोगों को बताना। तो इसी के मद्देनजर इसका नाम है जागरूकता सह प्रशिक्षण। तो एफ एफ पी ओ के बारे में जैसे हमने वहां पर चर्चा आपको की कि इसके माध्यम से हम लोग मार्केटिंग, ट्रेड सब कुछ करेंगे। जितने भी हमारे फिशरीज एक्टिविटीज यहाँ पर हो रहे हैं सबको एक जगह क्लब करेंगे और ख़ास करके उनका वैल्यू एडिशन भी कराएंगे, मार्केटिंग भी हो, एक व्यापार बने, राज्य से बाहर भी हम लोग मछली का उत्पाद को, मछली को भेज सकें, बेच सकें।
क्या लगता है jharkhand में यह सार्थक प्रयास हो पाएगा आने वाले दिनों में?
ये एक सौ परसेंट क्यों नहीं, प्रयास से ही तो सब कुछ है। केज कल्चर में हम लोग पहला प्रयास किए और इसके बाद हम लोगों ने आज पच्चीस स्टेट के लोग आते हैं देखने के लिए। आप लोगों को भी जानकारी है कि केज में hazaribagh अच्छा कर रहा है, तिलैया अच्छा कर रहा है, और आप लोगों का भी इसमें इतना बढ़िया से आपने उसको प्रोजेक्ट किया है कि सब लोग जुड़े हैं और उत्साह से जुड़े हैं। बीज उत्पादन का जो कार्यक्रम हमारा चलता है स्पॉन से, वो इंडिया में कहीं नहीं है, हम लोग पहली बार लेके आए हैं। तो इसी ढंग से हम होपफुल हैं कि हम लोग फिश फार्मर्स प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन भी हम लोग बेहतर ढंग से यहाँ पर गठित कर पाएंगे और भारत सरकार के मार्गदर्शन और राज्य सरकार।